Hi everybody, I welcome you all to our YouTube channel. आज का टॉपिक है e-Rupee और is it really a C B D C? C B D C का फुल फॉर्म है सेंट्रली बैक्ड डिजिटल करेंसी। ये क्या होता है अभी हम डिटेल में देखेंगे। सो, ये आर्टिकल, uh, ये टॉपिक मिंट के एक आर्टिकल पे बेस्ड है। आप पेज नंबर 14 पे इस, इस आर्टिकल को डिटेल में रीड कर सकते हो। लेकिन रीड करने से पहले कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो कि आपको समझनी बहुत ज़रूरी हैं, तभी ये आर्टिकल समझ में आ पाएगी आपको। सो, पहले आ, हमें ये देखना होगा कि किस कॉन्टेक्स्ट में कोई CBDC लॉन्च होती है। CBDC के पहले लाइक rbi की क्या प्लानिंग है, किसी भी सेंट्रल बैंक की क्या क्या प्लानिंग है, एंड CBDC को लॉन्च करना क्यों ज़रूरी है। तो पहले हम थोड़ा हिस्ट्री में पीछे चलते हैं और 2008 के फाइनेंशियल क्राइसिस को देखते हैं। अब ये अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक है जिसको हम कभी बाद में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे, बट बेसिक चीज़ें आपको होंगी पता कि यहाँ पे क्या होता था, जो लो लो क्वालिटी के एसेट्स थे उनको भी मॉर्गेज रख के उसके बेसिस पे लेंडिंग की जाती थी। बाद में नुकसान ये हुआ कि जब इकोनॉमी की हालत ऑलरेडी बहुत अच्छी थी उस समय, फिर भी आपने बहुत ज़्यादा रिस्क वाले एसेट्स को यूज़ करके आपने लेंडिंग की है, तो आपकी क्रेडिट क्वालिटी बहुत ही पुअर थी, जिसका कि आफ्टर इफेक्ट बाद में बैंकिंग सिस्टम पे पड़ा है, क्योंकि जितने भी लोन्स दिए गए थे बाद में बैंक्स उसको रिकवर नहीं कर पाई, ठीक है। और फिर गवर्नमेंट्स को इन्वॉल्व होके और इंटरवीन करके, जैसे यूएस गवर्नमेंट हुई, तो उनको उनको इंटरवीन करके बहुत सारे बैंक्स को, बहुत सारे इन्वेस्टमेंट बैंक्स को बेल आउट करना पड़ा था। तो ये जितनी चीज़ें हो रही थी उस समय, तो बहुत सारे लोगों के पैसे डूबे और बैंकिंग सिस्टम से लोगों का भरोसा उठ गया था थोड़ा सा, ठीक है। तो उसके फिर बाद, जस्ट बाद बेजल थ्री नॉर्म्स आया 2009 में। अगर हम सबसे पहले बेजल नॉर्म्स की बात करें तो वो आया था 1988 में, ठीक है। और फिनेंशियल क्राइसिस के पहले दो नॉर्म्स ऑलरेडी आ चुके थे, फिनेंशियल क्राइसिस के बाद ये वाला आया था थर्ड। कुछ ऑर्गेनाइजेशंस भी बने जिसमें ब्रिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें इंडिया इंडिया इन्वॉल्व है। तो ब्रिक्स की फॉर्मेशन भी 2009 में हुई थी और इसी कॉन्टेक्स्ट में हुई थी, बिकॉज उस समय जितने भी ग्लोबल ग्लोबल बैंक्स थे, इंस्टीट्यूशंस थे, जितनी भी रेटिंग एजेंसीज थी, तो वो बहुत अच्छे से प्रेडिक्शन कर नहीं पाई थी कि ऐसी कोई क्राइसिस आने वाली है। तो इंडिया ने, इंडिया और चाइना, ब्राज़ील, जो कि उस समय के बहुत ही लाइक डेवलपिंग नेशंस में से आते थे और उनकी इकोनॉमीज बहुत अच्छा कर रही थी, तो इन्होंने मिलके इस ऑर्गेनाइजेशन को फॉर्म किया। फिर इसमें थर्ड पॉइंट है ऑल्टरनेटिव बैंकिंग सिस्टम। अब क्योंकि ये बैंक्स उसी फॉर्मेट में रन कर रहे थे तो हो सकता है फ्यूचर में भी ये प्रॉब्लम आती, इसलिए अब ये लीगल है इलीगल है हम इस पर बाद में डिबेट करेंगे, बट अभी जो बातें हम कर रहे हैं CBDC एंड इसके पहले का स्टेप क्रिप्टो एसेट्स, तो उसका ओरिजिन आपको यहीं मिलेगा कहीं ना कहीं, ठीक है। तो अब हम डिटेल में जाते हैं कि क्रिप्टो करेंसीज है क्या, और उसके बाद फिर हम वापस CBDC पे आएंगे। सो, जैसे मैंने बोला आपको कि 2008 में जो फाइनेंशियल क्राइसिस हुई थी, लोगों ने इसको अलग-अलग तरीके से इंटरप्रेट किया है, अलग-अलग लोगों पे अलग-अलग कंट्रीज़ पे इसके इफेक्ट्स अलग-अलग पड़े हैं। जैसे यूएस के पास इतनी कैपेबिलिटीज़ है कि वो अपने बैंक्स को बेल आउट करा पाए, बट इंडिया में अगर सिचुएशन बहुत ख़राब होती, जो कि लकली हुई नहीं, बट अगर वही सिचुएशन इंडिया में होती तो हमारे पास इतने पैसे नहीं थे कि हम बैंक्स को बेल आउट करा पाते, इतने सारे लार्ज लार्ज सेक्टर बैंक्स को। सो वहाँ पे हम हमें ये देखना होगा कि फिर ब्लॉकचेन इससे कैसे लिंक्ड है। सो आफ्टर 2008, इनफैक्ट उसी साल एक बिटकॉइन वाइट पेपर इस नाम की एक डॉक्यूमेंट रिलीज़ की गई। इसको रिलीज़ करने वाले का नाम ऐसा बोला जाता है कि सातोशी नाकामोतो, सातोशी नाकामोतो। अब ये कोई इंडिविजुअल है या ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स है, कौन है, इसके बारे में डिटेल्ड ऐसे इन्फॉर्मेशन है नहीं हमारे पास, बट उसने इस डॉक्यूमेंट को रिलीज़ किया एंड उसने एक एसेट के बारे में लोगों को बताया फॉर द फर्स्ट टाइम, और ये एसेट एक टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है जिसको बोलते हैं ब्लॉकचेन। सो आप अभी बहुत सारे फील्ड्स में ब्लॉकचेन के यूसेज के बारे में पढ़ते होंगे, जैसे लैंड रिकॉर्ड्स को जब हमें डिजिटाइज करना होता है तो उसमें भी ब्लॉकचेन का यूज़ किया जा रहा है। अभी rbi बैंकिंग सिस्टम में भी ब्लॉकचेन को यूज़ यूज़ करने के अभी इसके ऊपर डिस्कशन चल रही है, हो सकता है बाद में इंप्लीमेंट हो जाए। सो ब्लॉकचेन की ओरिजिन यहीं से होती है। बिटकॉइन वाइट पेपर में ब्लॉकचेन के ऊपर बात की गई थी एंड इसके बाद बिटकॉइन जब लॉन्च हुआ है एज अ क्रिप्टो एसेट या as a blockchain based asset, उसके बाद बहुत सारे क्रिप्टो करेंसीज और भी आ गए। अब इसके लाइक ये वर्क कैसे करता है तो मैं आपको बता दूं। जैसे मुझे किसी को पेमेंट करना है तो मैं अगर यूपीआई से पेमेंट कर रहा हूँ तो हो सकता है मेरा अकाउंट किसी दूसरे बैंक में होगा, जिसको मैं भेज रहा हूँ उसका अकाउंट किसी और बैंक में होगा। पेमेंट करने के लिए जो इन, इतने सारे इंटरमीडियरीज या फिर इतने सारे ऑर्गेनाइजेशंस इन्वॉल्व है, अगर मुझे किसी को बिटकॉइन से पेमेंट करना है तो एक नोड मैं हूँ, दूसरा नोड जो रिसीवर होगा वो है, एंड इसके बीच की इंफॉर्मेशन या जो पूरी की पूरी पेमेंट है इसमें कोई और ऑर्गेनाइजेशन इन्वॉल्व नहीं होती अगर अगर मुझे बिटकॉइन यूज़ करना है तो। तो ये सिस्टम बहुत प्रॉम्प्ट है, बहुत ज़्यादा फास्ट है और इसमें गवर्नमेंट की भी इन्वॉल्वमेंट नहीं होती। और एग्जैक्टली यही रीज़न है जिसकी वजह से बहुत सारी गवर्नमेंट्स इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस रेज कर रही है कि क्या ये एक सेफ़ मेथड है, बिकॉज हो सकता है आप मैं अच्छे लोग हैं, बट इसको बहुत सारे टेररिस्ट या जितने क्रिमिनल्स होते हैं वो भी इसको यूज़ कर सकते हैं और गवर्नमेंट उसका पता नहीं लगा पाएगी, क्योंकि जैसे मैंने बोला कि एक यहाँ पे सेंडर है, दूसरा रिसीवर है, इन दोनों के बीच का ट्रांजैक्शन है और इसके बारे में कोई और नहीं जान पाता।
ओके, और ब्लॉकचेन बेस्ड ऐसे हम एसेट्स की बात करें तो बिटकॉइन उसका एक प्रिंसिपल कंपोनेंट है। आपको बहुत सारे और भी ऐसे एसेट्स मिलेंगे जो कि कहीं ना कहीं बिटकॉइन के अराउंड ही लाई करते हैं। सो, एक तो बिटकॉइन हो गया, जो सिमिलर कॉइन्स हैं उनको हम ऑल्ट कॉइन्स बोलते हैं। ऑल्ट कॉइन्स बेसिकली बिटकॉइंस के अलावा जितने और कॉइन्स हैं, जैसे कि इथेरियम हो गया जिसको हम डिनोट करते हैं ई टी एच से, उसी तरह एक डॉग कॉइन होता है। तो ऐसे ऐसे आपको बहुत सारे ऑल्ट कॉइन्स अगर आप नेट पे सर्च करो तो आपको दिख जाएंगे उनके नाम। फिर अब ऑल्ट कॉइन्स में एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि ये इंडिपेंडेंट नहीं है, इनकी वैल्यूज़ बिटकॉइन से बहुत ज़्यादा बिटकॉइन के साथ सिंक्रोनाइज्ड है। एज इन अगर बिटकॉइन की वैल्यू बढ़ती है तो ऑल्ट कॉइन्स की भी बढ़ती है। बिटकॉइन की वैल्यू अगर फॉल कर रही है डॉलर के अगेंस्ट तो ऑल्ट कॉइन्स की वैल्यू भी फॉल करेगी। सो, एक थर्ड ऑप्शन है जिसको बोलते हैं स्टेबल कॉइन। अब स्टेबल कॉइन्स का एक्चुअली बिटकॉइन से कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, लेकिन स्टेबल कॉइन्स भी होते क्रिप्टो कॉइन्स ही हैं। डिफरेंस यहाँ पे ये है कि स्टेबल कॉइन्स की वैल्यू जो होगी ना वो किसी ना किसी फिएट करेंसी जैसे डॉलर है, युआन है, पाउंड है या फिर यूरो है, तो <clears throat> सॉरी, तो स्टेबल कॉइन्स की वैल्यू फिक्स होगी अगेंस्ट एनी फिएट करेंसी। तो जितने भी नेशनल करेंसीज हैं उन सबको फिएट करेंसीज बोलते हैं। और इसमें सेकेंड ऑप्शन ये भी हो सकता है स्टेबल कॉइन में कि इसकी वैल्यू किसी फिएट करेंसी से पे फिक्स ना होके किसी कमोडिटी पे हो, लाइक गोल्ड। ठीक है, तो वो डिपेंड करता है कौन सी कंपनी कोई स्टेबल कॉइन लेके आ रही है। आ, उन्होंने अगर उन्होंने अगर किसी फिएट करेंसी को चूज किया होगा तो उसकी वैल्यू इसके अगेंस्ट होगी फिक्स्ड या फिर किसी कमोडिटी के अगेंस्ट हो सकती है। तो अब बिटकॉइन हमने देख लिया, ऑल्ट कॉइन्स देख लिया, स्टेबल कॉइन्स देख लिया, इन सब में प्राइवेट इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा है। ठीक है, फर्स्ट टाइम बहुत सारे कंट्रीज़ के गवर्नमेंट्स ने डिसाइड किया कि अगर अगर डिजिटल करेंसीज बहुत पॉपुलर हो रही हैं तो हमें कोई गवर्नमेंट बैक्ड करेंसी लॉन्च करनी होगी सो that लोग इन सब में इन्वेस्टमेंट ना करें या फिर इन सबको लोग payment as a currency use ना करें। सो, अब यहाँ पे आते हैं हम कि ये ये है CBDC. CBDC का मतलब ये होता है कि कोई भी कोई भी कंट्री की करेंसी हो, जैसे हमारी रुपी है, इंडियन रुपी, तो हम उसको फिजिकल फॉर्म में यूज़ ना करके उसको हम डिजिटल फॉर्म में करें। जैसे हम यूपीआई से पेमेंट अभी भेज रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं, तो यूपीआई में फिर भी बहुत सारे ऐसे नोट्स यहाँ पे आपको मिलेंगे इन्वॉल्व, जैसे बैंक्स हो गए, आधार कार्ड है, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। CBDC क्या होगा बेसिकली, जो मैंने आपको पहले बताया था एग्जांपल में, कि ये बिटकॉइन की तरह ही फंक्शन करेगा बट ये गवर्नमेंट बैक्ड होगा, तो इससे पेमेंट और फास्ट हो सकता है और इसमें फिर हमें कन्वर्जन भी नहीं करनी पड़ेगी रुपी की। जैसे अगर मुझे यूएस में किसी को भेजना हो पैसे, अगर मुझे बिटकॉइन से भेजना है उसे तो मैं तुरंत भेज सकता हूँ, इसमें ना ही मुझे कन्वर्ट करना है ना कुछ करना है। आ, लेकिन अगर मुझे रुपी में लाइक मेरे पास रुपी है और मुझे डॉलर में पे करना है तो मुझे पहले कन्वर्ट करना पड़ेगा। ये बैंक्स के थ्रू होता है जिसमें कन्वर्जन फ़ी भी लगती है, तो ये प्रोसेस पूरा महंगा हो जाता है थोड़ा। सो, अब हम आते हैं CBDC के ऊपर। लेकिन उसके पहले और इसी के साथ हम ये भी करें, ये भी देखेंगे कि CBDC क्यों एक अच्छा ऑप्शन है। तो जैसे मैंने बताया कि क्रिप्टो कॉइन्स को मिसयूज़ भी किया जा सकता है, लेकिन मिसयूज़ के भी पहले जो पहला पॉइंट है रेगुलेटरी इशूज़। अब किसी भी चीज़ को जब हम रेगुलेट करते हैं, वो चाहे कोई एंटिटी हो या कोई बिजनेस हो, जब हमें किसी को रेगुलेट करना होता है तो हमें उसके बारे में पता होना चाहिए, उसकी बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन। अब कोई कंपनी स्टॉक लेके आती है तो पहले sebi या फिर जितने भी स्टॉक स्टॉक एक्सचेंजेस हैं, तो उनके लोग पहले स्टडी करते हैं कि ये कंपनी का पास्ट रिकॉर्ड कैसा है, राइट। तो रेगुलेशन का मतलब यही होता है कि आपको आपको अच्छे से पता हो कि जो भी बिजनेस या जो भी एंटिटी ऐसे बिजनेस में एंटर हो रही है आ, उसकी पास्ट रिकॉर्ड आपके पास हों। क्रिप्टो करेंसीज में प्रॉब्लम यह है, जैसे मैंने बोला बिटकॉइन के बारे में कि इसका फाउंडर कौन है यही नहीं पता हमें, ठीक है। तो हम रेगुलेट किसको करेंगे? एंड जितने भी मेजर ऑल्ट कॉइन्स हैं वो भी बिटकॉइन के अराउंड ही आ, उनकी वैल्यूज़ फ्लक्चुएट करती है। तो अगर हमें बिटकॉइन के बारे में नहीं पता तो हम बाकी करेंसीज को भी रेगुलेट नहीं कर पाएंगे अच्छे से, ठीक है। तो सबसे पहला इशू है इसमें रेगुलेटरी इशू। और नेक्स्ट है टेरर फिनांसिंग, क्योंकि अगर मुझे बहुत ही एनोनिमस होकर पेमेंट करनी है तो बिटकॉइन उसके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है, लेकिन इसको बहुत लोग मिसयूज़ भी कर सकते हैं। सो टेररिज्म की बहुत सारी एक्टिविटीज़ इसके थ्रू फिनांस हो सकती है। नेक्स्ट है प्राइस वॉलेटिलिटी। अगर जब बिटकॉइन लॉन्च हुआ था 2009 में तो उस समय इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा नहीं थी। इनफैक्ट 2010 तक भी एक बिटकॉइन की वैल्यू 0.4 डॉलर्स हुआ करती थी। अभी ये बहुत हाई तक चला गया है और कुछ टाइम तक इसकी वैल्यू 67 या 68,000 डॉलर्स तक भी थी। तो वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है इसमें। एंड वॉलेटिलिटी फिर भी हमें बात समझ में आती है अगर वो मार्केट के फोर्सेस के वजह से हो, जैसे डिमांड एंड सप्लाई, ये दो चीज़ें हैं जिसकी वजह से किसी भी किसी भी कमोडिटी या किसी भी चीज़ की प्राइस ऐसे फ्लक्चुएट करती है। सो, अगर वही लॉजिक होता है यहाँ पे तो हम मान भी लेते हैं, बट यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि बिटकॉइन ऐसे कोई एसेट एज इन कोई फिजिकल एसेट नहीं है या फिर ये किसी बिजनेस का पार्ट नहीं है, तो जो डिमांड एंड सप्लाई है वो किस बेसिस पे हो रहा है। सो, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है इसकी। नेक्स्ट है mining issues and environmental impact. ये भी अगेन एक बहुत बड़ा इशू है। बिटकॉइन बेसिकली क्या होता है, एक बिटकॉइन को वन बीटीसी को क्रिएट करने के लिए बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी रिक्वायर्ड होती है, क्योंकि इसमें हैवी अमाउंट की कोडिंग होनी होती है। अब वो कोडिंग करने में और वो जो पूरा प्रोसेस है बिटकॉइन को क्रिएट करने का, तो इसमें बहुत देर तक सिस्टम्स को और लाइक बहुत हैवी वेट ऐसे मशीनरीज होती हैं जिसका यूज़ किया जाता है। अब इन सबको इन सबको ऑपरेशनल रखने के लिए बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई की ज़रूरत होती है। एंड इसी साल का एक एक किसी इंस्टीट्यूट का एस्टिमेट था कि वन बीटीसी को क्रिएट करने के लिए अराउंड 34 लाख लगते हैं इन इंडियन रुपी।
सो ये अमाउंट बहुत बड़ा है, राइट। तो इतना बड़ा एनर्जी का कंजम्पशन सिर्फ एक BTC को क्रिएट करने के लिए हो तो लॉन्ग टर्म में ये किसी भी इकोनॉमी के लिए फिजिबल नहीं है। सो ये सारे इशूज़ हैं जिसको कि CBDC एड्रेस कर सकता है। तो इसीलिए मैंने इशूज़ क्रिप्टो क्रिप्टो कॉइन्स के एंड वो जितने इशूज़ हैं वो सारे इससे सॉल्व होंगे। कैसे होंगे? क्योंकि अगर किसी कंट्री की सेंट्रल बैंक अगर खुद ही लॉन्च कर रही है डिजिटल करेंसी को, तो रेगुलेटरी इशूज़ वहाँ पे उतने नहीं आएंगे, क्योंकि वो फिर गवर्नमेंट के कंट्रोल में रहेगा, सेंट्रल बैंक के कंट्रोल में रहेगा। तो वो किस किस टाइप की पॉलिसीज़ लेके आना चाह रहे हैं या कौन-कौन से रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स हैं, तो वो सेंट्रल बैंक खुद ही डिसाइड कर सकता है। नेक्स्ट है टेरर फाइनेंसिंग। अब ये पेमेंट सिस्टम क्योंकि सेंट्रल बैंक डेवलप करेगा तो उनके पास प्रॉपर रिसोर्सेज रहेंगे एंड प्रॉपर लाइक स्कोप रहेगा कि वो इसको मॉनिटर कर सके। देन प्राइस वोलेटिलिटी, जैसे कि आप रूपी के केस में देखते हो, रूपी की वैल्यू भी बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करती है, कभी अप्रिशिएट हो रहा है, कभी डेप्रिशिएट हो रहा है। लास्ट वीडियो में हमने इस पे इस पे बात भी की थी, राइट। सो रूपी की जो ऑर्गेनिक फॉर्म में या जो नेचुरली होती है अभी मार्केट में, उसमें जो फ्लक्चुएशन आ रही है वही इसमें भी होगी, कोई अनड्यू फ्लक्चुएशन नहीं होगी कि किसी एक इंडिविजुअल या फिर किसी एक कंपनी ने जिसके पास आ, बहुत सारे बिटकॉइंस है, अगर उन्होंने एक बार में सेल कर दिया तो बिट बिटकॉइन की वैल्यू फिर बहुत ज़्यादा डिक्रीज़ कर जाएगी, राइट। लेकिन रुपी के फॉर्म में ऐसा नहीं होगा। Next, mining issues and environmental impact. अब ये इसलिए भी नहीं होगा क्योंकि बीटीसी, बीटीसी को जैसे माइन करना पड़ता है, राइट, रुपी को वैसे माइन नहीं करना पड़ेगा। रुपी क्या है, आ, मतलब e-Rupee जो होने वाली है हमारी, जो जिसके बारे में rbi ने एक पेपर भी रिलीज़ किया डिस्कशन के लिए। सो e-Rupee होने ये वाला है बस कि ये एक डिजिटल टोकन टोकन है। जैसे आपके पास दस रुपये के नोट होंगे, बीस रुपये के होंगे, फिफ्टी रुपीज़ के होंगे, इसके फॉर्म में आपको एक डिजिटल टोकन मिलेगा जो कि आपको इंश्योर करेगा कि आप इसको as a as a payment tool आप यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो आ, इस साल के बजट में फर्स्ट टाइम क्रिप्टो एसेट्स को कंट्रोल करने के लिए और रेगुलेशंस लेके आने के लिए फर्स्ट टाइम गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव ली है। तो जो सबसे पहला था कि बजट में फिनेंस मिनिस्टर ने बोला कि इंडिया अपना CBDC लॉन्च करेगी और इसीलिए rbi इस पर लग चुकी है। बेसिकली हम करने वही जा रहे हैं। सो ये जो नीड थी और जितने भी मैंने प्रॉब्लम्स बताए आपको कि क्रिप्टो करेंसीज में क्या-क्या इशूज़ हैं, इन सबको एक्नॉलेज करते हुए एक एस सी गर्ग कमेटी थी जिन्होंने बोला कि India must introduce its own CBDC so that जितने भी प्राइवेट क्रिप्टो करेंसीज हैं उनके यूसेज पे कंट्रोल है, आ, उनके लाइक यूसेज को डिस्करेज करने के लिए गवर्नमेंट अपनी तरफ से कोई CBDC लेके आए। फिर नेक्स्ट, नेक्स्ट एक्शन गवर्नमेंट ने ये लिया कि उन्होंने क्रिप्टो एसेट्स पे थर्टी परसेंट का टैक्स लगा दिया।
और ये आ, सिर्फ यहाँ तक लिमिटेड नहीं है, इसके साथ साथ इस पर कुछ सरचार्ज भी है, आई थिंक फोर परसेंट के आसपास का। सो इफेक्टिवली ये कॉस्ट बहुत ज़्यादा है। तो अगेन इसके थ्रू गवर्नमेंट ने इसे लीगलाइज नहीं किया है, बस गवर्नमेंट इसको कंट्रोल करने के लिए इतना हाई अमाउंट ऑफ टैक्स लगा रही है सो दैट कोई भी इसमें पैसे इन्वेस्ट ना करे। और in the in the mean time government इस पर भी काम कर रही है कि इसके लिए प्रॉपर रेगुलेशंस आ पाए, क्योंकि अभी हमारे पास क्रिप्टो एसेट्स के लिए रेगुलेशंस हैं ही नहीं। और अभी वर्ल्ड में भी बहुत सारी कंट्रीज़ इसके ऊपर काम कर रही हैं। कुछ कुछ कंट्रीज़ ने तो बल्कि अपनी CBDC लॉन्च भी कर दी है। जैसे एक कंट्री है स्वीडन, सो उनकी CBDC का नाम है ई क्रोना। इसी तरह नाइजीरिया ने भी किया है अपना इशू। चाइना इस पर वर्क कर रहा है जिसका नाम होगा E R E M, E RAM. So ऐसे ऐसे बहुत से कंट्रीज़ हैं जो कि इस पर इनफैक्ट आपको मैं बता दूं तो 80 प्लस कंट्रीज़ हैं जो कि एट द मोमेंट अपने CBDC पे वर्क कर रहे हैं, इंक्लूडिंग इंडिया। सो ये सारी चीज़ें अगर आप समझ गए हो तो अब इसके बाद जब ये आर्टिकल आप मिंट की पढ़ोगे तो आपको चीज़ें थोड़ी बेटर समझ में आ पाएंगी। सो इन केस आपको ये वीडियो का कंटेंट अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ जो प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके साथ आप शेयर कीजिएगा, और फ्यूचर में जब भी हमारे वीडियोज़ आएँ और आप तक वो टाइमली पहुँचे इसके लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.